Welcome back to the channel guys. आज हम लोग बात करेंगे कंप्यूटर के चिप मेकर को लेके intel. नाम तो आपने सुना ही होगा और होपफुली अगर आप 90s के किड्स है, उस टाइम जब इंडिया में फर्स्ट टाइम कंप्यूटर आ रहा था, एग्जैक्टली मतलब घर में पर्सनल कंप्यूटर आ रहा था, उसी टाइम में हम लोग देखे थे कि हर कंप्यूटर का जो सीपीयू होता था उसके बाहर एक स्टिकर चिपका रहता था ब्लू और व्हाइट कॉम्बिनेशन में। अगर आपको याद है तो बहुत ही अच्छी बात है, जिसमें लिखा रहता था intel. हम लोग सोचते हैं कि भाई हम लोग जो कंप्यूटर खरीद रहे हैं वो कॉम्पैक्ट का है, वो एचपी का है, different computer on the side, इसमें intel का क्यों स्टिकर लगा रहता है। ऑब्वियसली उस टाइम में उतना समझ नहीं था जिससे ये पता नहीं चलता था, मगर प्रेजेंटली जो कंडीशन है intel का ये थोड़ा सा खराब है। और आज के डेट में अगर देखा जाए दुनिया में जब सेमीकंडक्टर बनाने के लिए सारा जो कंट्रीज एकदम पागल होकर बैठा है, हर कोई बोला कि भाई हम लोग को सेमीकंडक्टर बनाना है, हम लोग को चिप मैन्युफैक्चरिंग करना है। On the other side nineties का जो सबसे फेमस चिप मेकर था या फिर नाइन्टीज़ में जो इंडिया के सारे यूजर्स को अपने तरफ से intel का प्रोसेसर प्रोवाइड किया था, वो कंपनी आज के डेट में थोड़ा सा प्रेशर में है। तो एग्जैक्टली क्या हुआ है ये आज इसी वीडियो में डिस्कस करेंगे। शुरू करते हैं intel का कहानी। तो जैसे मैंने आपको कहा कि अगर हम लोग इंडिया में नाइन्टीज़ में देखें तो उस टाइम में intel ही पहला चिप मेकर था इंडिया में जो कंप्यूटर को सपोर्ट करता था। ऑन the other side इस टाइम में अगर हम लोग देखें एएमडी भी मिलता था, मगर एएमडी का जो परसेंटेज था वो कम मिलता था या फिर एएमडी का जो यूजर्स था वो भी कम था। अगर हम लोग पर्सनल कंप्यूटर में देखें तो 63% जो पीसीज होते हैं उनमें आज के डेट में भी intel का जो प्रोसेसर है वो यूज़ किया जाता है। तो नो डाउट हम लोग कह सकते हैं कि भाई एक टाइम में intel का मोनोपोली टाइप कुछ चला हुआ था, जिसके वजह से ये 63% जो पर्सनल कंप्यूटर में हम लोग देखते हैं प्रोसेसर ये एग्जैक्टली intel ही है, ये मिलता था। मगर प्रेजेंटली जो intel का कंडीशन है वो पहले जैसा नहीं रहा, इसका हालात काफ़ी ख़राब है। आज के डेट में अगर देखा जाए जब सारे जो ये चिप मेकर्स है जिन लोगों का शेयर प्राइस हाइक होता है, फॉर एग्जांपल अगर हम लोग एनवीडिया को देखें तो उसका शेयर प्राइस 157% हाइक हुआ है। On the other side AMD को देखें तो उसका भी शेयर प्राइस 21.1% का हाइक हुआ है। ऑन द अदर साइड अगर हम लोग intel को देखें तो intel का जो शेयर प्राइस है वो 50% गिर गया है। मतलब पहले जो शेयर प्राइस था उसका लगभग हाफ हो गया है intel का शेयर प्राइस। तो एग्जैक्ट रीजन क्या है, intel के साथ क्या हुआ जिसके वजह से intel का ऐसा हालत हो गया। आज के डेट में intel को अगर देखें तो दुनिया भर के डिफरेंट जो कंपनीज है, जैसे कि आप Qualcomm को ले लीजिए या फिर जो ब्रिटिश चिप मैन्युफैक्चर है ARM ग्रुप, हर कोई intel को खरीदने में इंटरेस्टेड है, मगर उन लोगों का जो टर्म्स एंड कंडीशन है अलग है। आज के डेट में अगर देखा जाए Qualcomm के साथ intel का बात हुआ है, एग्जैक्टली Qualcomm इंटरेस्टेड है भाई हम लोग आगे जाके intel को खरीदेंगे, क्योंकि intel का प्रेजेंटली जो कंडीशन है थोड़ा ख़राब चल रहा है और Qualcomm चाहता है कि आगे वो intel को खरीदे और वो अपने तरफ से intel को चलाए। ऑन द अदर साइड अगर हम लोग British chip maker ARM group को लेके एग्जैक्टली है ये British chip maker. On the other side अगर आप इसका डिटेल्स चेक करें तो आपको पता चलेगा ये एक ऐसा ग्रुप है जिसमें जापानीज जो कंपनी है Softbank, उनका शेयर होल्डिंग सबसे ज़्यादा है। तो Qualcomm और Intel के बीच में एग्जैक्टली क्या डील हो रहा है या फिर क्या प्राइस ऑफर हुआ है, ये सारा डिटेल्स अभी तक हम लोग को पता नहीं चला। ऑन द अदर साइड अगर हम लोग ARM ग्रुप को देखें, at that point of time हम लोग को ये पता चलता है कि ARM ग्रुप Intel का एक पार्ट खरीदने में इंटरेस्टेड है। आप पूछेंगे एक पार्ट मतलब? एग्जैक्टली Intel जो है वो दो पार्ट में डिवाइड है। एक पार्ट जो Intel का प्रोडक्ट संभालता है, मतलब जो सेल्स है, मार्केटिंग है, ये सब कुछ संभालता है। ऑन द अदर साइड एक पार्ट जो है वो फैक्ट्री संभालता है, जितना सारा भी फैक्ट्रीज है जो मैन्युफैक्चरिंग है वो पार्ट संभालता है। तो ये ARM ग्रुप जो है वो Intel को एक ऑफर किया था जिसमें वो लोग सिर्फ जो मार्केटिंग पार्ट है, मतलब जो प्रोडक्ट संभालता है, वो खरीदने में इंटरेस्टेड है। तो नो डाउट Intel ने ये जो ऑफर था ये एक्सेप्ट नहीं किया। On the other side Intel का प्रेजेंट जो कंडीशन है, जैसे मैंने आपको कहा कि ये इसका जो स्टॉक प्राइस है उसका 50% में आ गया, तो एग्जैक्टली क्या रीजन है, क्या मेजर इशू है जिसके वजह से Intel को यह दिन देखना पड़ा। एक्सपर्ट का अगर बात माने तो इसके पीछे बहुत सारा रीजन है। पहला जो रीजन है वो है स्मार्टफोन का जो मूवमेंट। जब दुनिया में स्मार्टफोन बन रहा था at that point of time Intel ने अपने तरफ से ये स्मार्टफोन में जो प्रोसेसर यूज होगा उसमें पार्टिसिपेट ही नहीं किया। ऑन द अदर साइड अगर देखा जाए और एप्पल के तरफ से भी Intel को ऑफर था कि आइए आप हम लोग का जो आईफोन है उसमें आप जो प्रोसेसर है वो बनाइए, मगर at that point of time Intel ने इसमें ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं शो किया और इंस्टेड ऑफ आईफोन Intel ने अपने तरफ से मैकबुक में जो प्रोसेसर है वो बनाता रहा, मगर वो लोग कभी भी आईफोन का लिए कोई प्रोसेसर नहीं बनाया। मगर आगे जब दुनिया बढ़ने लगा, स्मार्टफोन का जब एक ह्यूज मैन्युफैक्चरिंग होने लगा, साथ साथ जो कंप्यूटर्स थे वो लोग अपने तरफ से स्मार्टफोन का जो प्रोसेसर है वो मैन्युफैक्चरिंग करने लगे। तो 2012 में एक बार Intel ने फ़ोन के लिए अपने तरफ से एक प्रोसेसर डिज़ाइन किया था, मगर उस टाइम में बहुत लेट हो गया था, दुनिया जो है बहुत आगे चल गया था प्रोसेसर डिज़ाइनिंग में, जो कि फ़ोन के लिए ज़रूरत है। ऑन द अदर साइड इसके बाद Intel ने कभी भी आगे जाके कभी भी कोई फ़ोन के लिए प्रोसेसर डिज़ाइन नहीं किया, जबकि एप्पल ने रिक्वेस्ट भी किया था मगर Intel ने अपने तरफ से उसमें कोई इंटरेस्ट शो नहीं किया। जो नेक्स्ट पॉइंट है वो है Intel आज के डेट में भी अपने तरफ से ये जो फैब्रिकेशन है, मतलब वो अपने तरफ से जो प्रोसेसर है उसको डिज़ाइन भी करता है, साथ साथ वो मैन्युफैक्चर भी करता है। ऑन द अदर साइड अगर देखा जाए डिफरेंट जो अदर कंपनीज है, जो कंप्यूटर्स है, जैसे कि आप AMD को ले लीजिए या फिर nvidia को ले लीजिए, वो लोग अपनी तरफ से सिर्फ डिज़ाइनिंग करता है, बाकी वो लोग का जो प्रोडक्शन है, मतलब जो प्रोसेसर बनाना है, वो लोग अपने तरफ से डिफरेंट जो कंपनीज है, जैसे कि ताइवान का कंपनी को ले लीजिए या फिर अदर जो कंट्रीज के कंपनी है, यूरोपियन भी बहुत सारा कंपनीज है, उन लोगों को वो एग्जैक्टली आउटसोर्स कर देता है। वो लोग अपनी तरफ से सिर्फ डिज़ाइन बना के दे देता है कि भाई हम लोग को ऐसे ही जो प्रोसेसर ये बनाना है। ऑन द अदर साइड वो लोग जाके आगे पूरा जो प्रोसेसर कैसे बनेगा या फिर कौन बनाएगा, क्या बनाएगा, ये कम्प्लीटली आउटसोर्स किया जाता है। मगर आज के डेट में भी Intel अपना जो पुराना थ्योरी था कि भाई हम लोग खुद ही डिज़ाइन करेंगे, हम लोग खुद ही उसको मैन्युफैक्चरिंग करेंगे, इसमें ही अटका रहा, जिसके वजह से आज के डेट में देखा जाए तो Intel के ऊपर अगर जो मैन्युफैक्चरिंग का कॉस्ट है या फिर जो एम्प्लॉय कॉस्ट है, जो फैक्ट्री कॉस्ट है, ये सब धीरे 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 बढ़ता रहा। On the other side Intel का जो मार्केट है स्मार्टफोन में यूजर्स जो है ये बहुत ज़्यादा बढ़ गया, जिसके वजह से जो राइवल्स थे या फिर जो कंप्यूटर्स थे वो लोग बहुत ज़्यादा तरक्की कर लिया अपने तरफ से। स्मार्टफोन के जो प्रोसेसर है वो बना के on the other side Intel इसमें पार्टिसिपेट भी नहीं किया। और Intel का प्रीवियस जिस टाइम में Intel सिर्फ प्रोसेसर बनाता था आपका सीपीयू के लिए, उस टाइम में Intel का ऑब्वियसली एक मोनोपोली टाइप चल रहा था कि हर कोई जो है वो Intel लेता। आज के डेट में ये अगर हम लोग जाते हैं लैपटॉप खरीदने at that point of time, हम लोग एक बार पूछते हैं कि भाई इसमें क्या प्रोसेसर है या फिर क्या इसका कॉन्फ़िगरेशन है, तो ये तो हम लोग पूछते ही है। प्रेजेंटली अगर हम लोग देखें ये जो अदर कंप्यूटर्स है वो लोग अपनी तरफ से भी बहुत बढ़िया प्रोसेसर बनाता है, जिसके वजह से कभी कभार देखा जाता है कि हर कोई Intel चॉइस नहीं करता है, कोई AMD में शिफ्ट हो जाता है, कोई Qualcomm में शिफ्ट होता है, या फिर डिफरेंट जो प्रोसेसर है according to their basic need, जिसको जैसे ज़रूरत है उस हिसाब से वो लोग अपना जो कंप्यूटर है उसको डिजाइन करते हैं। ऑन द अदर साइड अगर देखा जाए प्रीवियसली होता था कि भाई हम लोग कुछ भी खरीदे, चाहे आप लैपटॉप खरीदे चाहे आप डेस्कटॉप खरीदे, ज़्यादातर जो मतलब पीसीज होते हैं उनमें हमेशा ही आपको हर टाइम जो Intel का प्रोसेसर है वही मिलता था। नेक्स्ट जो पॉइंट है वो है आपका 2020 में जब एप्पल के साथ Intel का जो टाई अप था वो खत्म हो गया। इनिशियली Intel जो है वो एप्पल के जो मैकबुक है उसके लिए अपने तरफ से प्रोसेसर डिजाइन करता था, बट 2020 के बाद एप्पल ने ये जो एग्रीमेंट था ये खत्म हो गया और एप्पल ने बोला कि भाई आगे जाके हम लोग अपना जो प्रोसेसर है खुद ही डिजाइन करेंगे, हम लोग Intel से नहीं लेंगे। तो जिसके वजह से जो प्रोडक्शन होता था या फिर Intel का जो प्रॉफिट था वो भी घट गया। ऑन द अदर साइड ये news जो है ये पब्लिक हो गया, ऑब्वियसली इसका जो इफेक्ट था वो इसका शेयर में भी देखा गया। नेक्स्ट जो पॉइंट है वो है आपका जीपीयू। जीपीयू मतलब ग्राफिक प्रोसेसिंग यूनिट। जीपीयू में एग्जैक्टली होता क्या है, ज़्यादातर जो वीडियोस होते हैं या फिर जो जिसमें हाई ग्राफिक्स रहता है, जिसमें आपका गेम खेलते हैं या फिर आप कोई बड़ा सा कोई इमेज को डिज़ाइन करते हैं, तो ये सारा जो प्रोसेसर है, मतलब ये सारा सिस्टम में जो प्रोसेसर लगता है वो सिस्टम को कहा जाता है GPU. On the other side Intel जो है अपने तरफ से बनाता था उसको कहा जाता है सीपीयू, जो हम लोग बरसों से यूज़ करते आए। तो Intel ने कभी अपने आप को अपग्रेड ही नहीं किया कि भाई हम लोग भी चलते हैं और आगे जाके हम लोग जीपीयू बनाते हैं, क्योंकि टाइम के साथ जो डिमांड है वो चेंज हो गया। इनिशियली हम लोग को सीपीयू का डिमांड बहुत हाई था और अभी अगर देखें आपका जीपीयू का डिमांड भी हाई हो गया। ऑन द अदर साइड उनके जो कंप्यूटर्स थे वो लोग अपने तरफ से जीपीयू मैन्युफैक्चरिंग करने लगे, साथ ही साथ वो लोग मार्केट में अवेलेबल भी किया और सेल भी किया। और ये जो मार्केट था जिसमें Intel सिर्फ सीपीयू बनाता था तो वो थोड़ा सा घट गया, जिसके वजह से Intel को एक धक्का लगा। इसमें भी Intel ने अपने तरफ से यूएस गवर्नमेंट से हेल्प मांगा है और यूएस गवर्नमेंट का अगर अभी जो सोच है उस हिसाब से यूएस गवर्नमेंट चाहता है कि भाई ये जो सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री है ये बहुत ज़्यादा फैला हुआ है डिफरेंट कंट्रीज़ में। आज के डेट में यूएस गवर्नमेंट चाहता है कि हर कोई जो सेमीकंडक्टर प्रोडक्शन हो रहा है वो यूएस में हो, और इसके वजह से गवर्नमेंट ने एक इनिशिएटिव लिया जिसमें राउंड अबाउट 53 बिलियन डॉलर गवर्नमेंट जो भी कोई सेमीकंडक्टर प्रोडक्शन सेटअप करेगा उसमें खर्चा करेगा।
तो इस हिसाब से अगर देखें Intel को आगे जाके हो सकता है कि इस साल के एंड तक 8.5 बिलियन डॉलर मिल सकता है। ऑन द अदर साइड अगर Intel के पास ये पैसा आता है तो Intel को अपने तरफ से फाउंड्रीज जो है वो सेटअप करना पड़ेगा, और ये फाउंड्रीज जो है ये बहुत कॉस्टली होता है, जिसके लिए Intel के पास पैसा होना चाहिए या फिर इन्वेस्टर होना चाहिए। ऑन द अदर साइड अगर देखा जाए ये फाउंड्री सेटअप होके काम करने में राउंड अबाउट तीन से चार साल लग जाता है। तो ये तीन से चार साल का जो टाइम है, साथ ही साथ प्रेजेंटली जो Intel का फाइनेंशियल कंडीशन है ये एक मेजर इशू है कि ये फाउंडरी से जो पैसा आएगा उसको यूज़ करके Intel आगे जाके फिर से ग्रो करेगा। तो चांसेस क्या है? नो डाउट चांसेस एक ही है कि भाई हो सकता है कि Intel आगे दूसरा कंपनी के हाथ में आ जाए, हो सकता है कि आगे जाके Intel कंपनी जो है ये बिक जाए। और जैसे कि मैंने आपको कहा कि डिफरेंट कंपनीज के तरफ से ऑलरेडी ऑफर है, तो आगे जाके कौन सा कंपनी इसको खरीदेगा कंप्लीटली डिपेंड करता है इन फ्यूचर में। हो सकता है कि Intel के साथ डिफरेंट जो अदर कंपनीज है डिफरेंट कंट्रीज के, उन लोगों का भी बात चल रहा है जो कि अभी पब्लिक नहीं हुआ। तो होपफुली बहुत ही जल्दी इसमें हम लोग को जो नेक्स्ट एपिसोड है या फिर जो नेक्स्ट स्टेप है Intel का वो हम लोग को पता चलेगा। जैसे ही कोई नया इन्फॉर्मेशन आता है रिगार्डिंग Intel, मैं आप लोगों के लिए एक अलग सा वीडियो बना दूंगा। होपफुली ये वीडियो आपको इंटरेस्टिंग लगा है। अगर आपको ये वीडियो इंटरेस्टिंग लगा तो मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा मेरा YouTube channel that is Atanu Paul A T A N U space P A U L को जाकर सब्सक्राइब कीजिए। बहुत सारे टॉपिक में बहुत सारे इंटरेस्टिंग वीडियोस आपको वहाँ मिलने वाला है। जो वीडियो आपको सबसे इंटरेस्टिंग लगता है मैं रिक्वेस्ट करूंगा आपका लाइफ के जो स्पेशल पर्सन है उनके साथ शेयर कीजिए, क्योंकि उससे क्या होता है आपका जो सोच है कि आपको क्या देखना पसंद है वो उन तक पहुंचता है। ऑन द अदर साइड हम लोग जैसे जो क्रिएटर है हम लोग अभी रोजी रोटी चलता रहता है। और जब भी चैनल में जा रहे हैं प्लीज़ जो सब्सक्राइब बटन है उसमें भी क्लिक कर दीजिएगा, और जब भी सब्सक्राइब बटन को क्लिक कर रहे हैं बेल आइकन को क्लिक कर दीजिएगा, क्योंकि वीडियोस जो है वो डिफरेंट टाइम में आता है। जब भी आएगा आपके पास तुरंत नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा और आप वीडियो देख पाएंगे। ये वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।